कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशा शूल कब है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, चंद्रमा किस राशि में रहेगा, सारी बातें बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और महामंत्र का जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा, बारह राशियों के भी बारे में बताऊंगा कि किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन फिल्मकार बनेगा, कौन कहानीकार बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, किसको व्यावसायिक क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा, किसको राजनीतिक लाभ मिलेगी, ये सारी बातें मैं विस्तार से बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतने, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी देंगे, आज जिनका जन्मदिन उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 2 फरवरी 2024 दिन है शुक्रवार। सूर्योदय होगा सवेरे सात बज के नौ मिनट पर, सूर्यास्त होगा छः बजे सवेरे। चंद्रोदय होगा अगले दिन बारह बज के बयालीस मिनट पर, चंद्रास्त होगा सुबह ग्यारह बज के सात मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा तुला राशि में, कृष्ण पक्ष है, सप्तमी तिथि है, स्वाति नक्षत्र है, शूल योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है बारह बज के तेरह मिनट से लेकर बारह बज के छप्पन मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह ग्यारह बज के तेरह मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है तुला राशि में, तो जब चंद्रमा तुला राशि में हो तो व्यक्ति की अपनी सारी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होती है, व्यक्ति आगे बढ़ता है, उसकी धन धान की स्थिति अच्छी रहेगी। आज का दिन आपके लिए शुभद और सुखद रहेगा। जो भी प्लानिंग करेंगे उसको चैनलाइज होके करिए, आपको काफ़ी लाभ मिलने की स्थिति बन रही है। राहु काल में कोई भी कार्य न करिए, शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य फलीभूत होता है। दिशाशूल में यात्रा करने से परहेज करें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो आप दही गुड़ खा करके माता पिता का आशीर्वाद कर ले करके यात्रा करें, आपके लिए ठीक रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम शुभ गुणाय नमः। यह जो महामंत्र है, अगर आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह खराब है और शुक्र ग्रह के नाते आपको दिक्कत हो रही है, आपकी दाम्पत्य जीवन खराब है, सुख सौभाग्य समृद्धि में कमी है, ऐसे परिस्थिति में अगर आप इस महामंत्र का जप करते हैं तो सुख सौभाग्य में समृद्धि में वृद्धि होगी, आपका धन धान की स्थिति अच्छी होगी और ऐश्वर्य में वृद्धि होगी। शुक्र ग्रह आपका मजबूत होगा, धन की स्थिति अच्छी होगी। तो आप इस महामंत्र का जप कम से कम एक माला प्रत्येक शुक्रवार के दिन करें, आपके लिए अच्छा रहेगा।